This is an IndiPodcaster production.
मैं लगातार धीरे धीरे दरवाजा खोलता गया। मैंने अपना सिर पूरी तरह भीतर घुसा लिया था और लालटेन जलाने ही वाला था कि मेरा अंगूठा टिन के जोड़ पर से फिसल गया। बूढ़ा बिस्तर से उछल पड़ा। उसने चिल्लाकर पूछा, कौन है?
आप सुन रहे हैं कहानी जानी अनजानी पियूष अग्रवाल के साथ। चलिए आज की कहानी का सफर शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, इस शुक्रवार की नई कहानी एक ट्रांसलेटेड यानी अनुवादित कहानी है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी कोशिश आप तक नई पुरानी कहानियों के साथ साथ दुनिया के अलग अलग भाषाओं से अनुवादित कहानियां और लेखकों के साथ बातचीत लाना भी है। कैसा लग रहा है आपको सीजन थ्री की हमारी चुनी कहानियां? Hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर ईमेल करके जरूर बताएं। आज की कहानी है दिल की आवाज, जो कि हमारी अब तक की पढ़ी कहानियों से काफी हटके है, जिसे लिखा है एडगर एलन पो ने। पो एक अमरीकी राइटर, पोएट, एडिटर और लिटरेरी क्रिटिक थे और अपनी पोएट्री और शॉर्ट स्टोरीज के लिए जाने जाते थे। ये डिटेक्टिव फिक्शन को ईजाद करने के लिए भी जाने जाते हैं। इनके बारे में और जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट पियूष अग्रवाल पर जाएं। सीजन थ्री की कहानियां आप लोगों के सपोर्ट का नतीजा है। अपना योगदान बनाए रखने के लिए पीयूष अग्रवाल डॉट कॉम पर सपोर्ट द शो लिंक पर क्लिक करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी का सफर और जानते हैं कि कैसा लगता है जब अपने दिल की आवाज से किसी को खौफ हो जाए। ध्यान दें कि आज की कहानी हमारे कम उम्र के साथियों के लिए नहीं है। तो अब आप लोग कहानी सुने और आनंद लें। दिल की आवाज, एडगर एलन पो, अनुवाद अनुराधा महेंद्र। सच है, मैं बहुत ज्यादा घबराया हुआ था, अब भी घबरा रहा हूं। पर क्या आप मुझे पागल करार देंगे? इस रोग ने मेरी चेतना को नष्ट या मंद नहीं किया, उल्टे इसकी वजह से मेरी चेतना और धारदार हो गई। और तो और मेरी सुनने की क्षमता पूरी तरह बरकरार थी। मैं परलोक और इस लोक की सारी बातें सुन सकता था। फिर भला मैं पागल कैसे हो सकता हूं? ध्यान से सुनिए, <laughs> देखिए कितनी सहजता से, आराम से मैं आपको पूरी कहानी सुना सकता हूं। <laughs>
यह बताना असंभव है कि सबसे पहले मेरे जहन में यह फितूर कैसे उठा, पर एक बार जो मेरे दिमाग में आया तो बस दिन रात मुझे सालने लगा। कोई मकसद नहीं था, उन्माद नहीं था। मैं तो उस बूढ़े को चाहता था। मेरा कुछ नहीं बिगाड़ा था उसने। उसने कभी मेरा अपमान भी नहीं किया था। उसकी संपत्ति को हड़पने की मेरी कोई लालसा भी नहीं थी। मेरे ख्याल से उसकी आंख, हाँ, उसकी आंख ही थी इसकी वजह। <laughs> उसकी एक आंख बिल्कुल गिद्ध की आंख की तरह थी, निस्तेज और नीली आंख, झिल्ली से ढकी हुई। जब उसकी नजर मुझ पर पड़ती मेरा खून जम जाता। धीरे धीरे बात इस हद तक बढ़ गई कि मैंने इस बूढ़े खूसट की जान लेने की ठान ली, ताकि हमेशा हमेशा के लिए इस आंख से छुटकारा मिल जाए। मुद्दा दरअसल यही है। यह सब सुनने के बाद आप शायद मुझे पागल कहेंगे, <laughs> पर पागल आदमी तो कुछ नहीं जानता समझता। काश आप मुझे देखते, आप देखते कि कितनी समझदारी से मैंने अपनी योजना बनाई, कितनी होशियारी से, कितनी दूरदर्शिता से, कितने छुपे हुए तरीके से मैंने यह काम शुरू किया। उस बूढ़े की हत्या करने के पहले मैं कभी उसके प्रति इतना दयालु नहीं हुआ था जितना इस हफ्ते के दौरान रहा। हर रोज करीब आधी रात को मैं उसके दरवाजे की कुंडी घुमाता और बहुत ही आहिस्ता से दरवाजा खोलता, और जब दरवाजा इतना खुल जाता कि मेरा सिर उसमें घुस सके तो मैं बुझी हुई लालटेन पूरी तरह बुझी हुई, ताकि जरा भी रोशनी ना हो। फिर धीरे से मैं अपना सिर अंदर घुमाता। हो, आप यदि देखते तो शायद हंसते कि कितनी चतुराई से मैं अपना सिर भीतर घुसाता था। मैं उसे घुमाता धीरे, बहुत ही धीरे, ताकि बूढ़ा जग न जाए। ऐसा करने में मुझे पूरा एक घंटा लग जाता। फिर कहीं जाकर मैं थोड़े से खुले दरवाजे में अपना पूरा सिर घुसा पाता और तब कहीं मैं बूढ़े को बिस्तर पर सोता हुआ देख पाता। जरा बताइए, जरा बताइए तो, क्या एक पागल आदमी इतनी चतुराई बरत सकता है? हाँ?
फिर जब मेरा सिर अच्छी तरह से भीतर घुस जाता तो मैं सावधानी से लालटेन जलाता, बेहद चौकस तरीके से, क्योंकि उसमें भी चरमराने की आवाज़ आती थी। लालटेन इतनी धीमी जलाता कि रोशनी की बहुत ही हल्की सी किरण उसकी गिद्ध सरी की आँखों पर पड़ती और यह काम मैं लगातार सात घनी रातों तक करता रहा। हर रात बिल्कुल आधी रात को। पर मैंने उस आँख को हमेशा बंद ही पाया और ऐसे में मेरे लिए यह काम करना बिल्कुल असंभव था, क्योंकि बूढ़े से मुझे कोई परेशानी न थी। यह तो उसकी दुष्ट आँख थी जो मुझे तकलीफ़ देती थी। हर सुबह दिन के उजाले में मैं बेधड़क बुढ़ऊ के कमरे में जाता और बड़ी हिम्मत के साथ उसके साथ गपशप करता। बड़े प्यार से उसका नाम अपनी जवान पर लाता, उससे पूछता कि रात उसकी कैसी बीती। आप देखिए आप देखिए, ये बुज़ुर्ग आदमी शायद ही शक करता कि हर रात बारह बजे मैं उसके कमरे में झांकता हूँ। आठवें दिन रात को दरवाज़ा खोलते हुए मैं हमेशा से थोड़ा ज़्यादा सतर्क था। घड़ी की मिनट की सुई जिस गति से घूमती है, उससे भी धीमी गति से मैंने दरवाज़ा खोला। इससे पहले मुझे कभी अपनी शक्ति का, अपने सयानेपन का ऐसा एहसास नहीं हुआ था। मैं बड़ी मुश्किल से अपनी जीत की खुशी को जज्ब कर पा रहा था। मैं याद कर रहा था कि कैसे धीरे धीरे मैंने दरवाज़ा खोला। उसे सपने में भी मेरे भीतर छिपे हुए ख्यालों की भनक नहीं थी। अपनी इस जीत के ख्याल से मेरी दबी हुई हँसी छूट पड़ी और शायद उसने इसे सुन लिया, क्योंकि अचानक उसने करवट बदली, जैसे कि वह चौंका हो। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं पीछे हट गया हूंगा। <laughs> पर नहीं, उसका कमरा गहरे अंधकार में डूबा हुआ था। चोरी के डर से सारे दरवाजे सावधानी से बंद किए गए थे, इसलिए मैं जानता था कि वह दरवाजे को खुलता हुआ नहीं देख पा रहा था। मैं लगातार धीरे धीरे दरवाज़ा खोलता गया। मैंने अपना सिर पूरी तरह भीतर घुसा लिया था और लालटेन जलाने ही वाला था कि मेरा अंगूठा टिन के जोड़ पर से फिसल गया। बूढ़ा बिस्तर से उछल पड़ा। उसने चिल्लाकर पूछा, कौन है?
मैं एकदम स्थिर रहा और कुछ बोला नहीं। पूरे एक घंटे तक मैंने कोई हलचल नहीं की। इस बीच ना ही मुझे उसके लेटने की कोई आवाज़ आई, न हिलने डुलने की। वह अब तक बिस्तर पर बैठा टोह ले रहा था। बिल्कुल वैसे ही जैसे मैं रात दर रात मौत के सन्नाटे को सुनता रहता था। और फिर उसी समय मैंने उसकी हल्की सी कराह सुनी। मुझे पता था कि यह एक मरणशील प्राणी की मृत्यु के भय से उपजी कराह थी। यह दर्द से उपजी कराह नहीं थी। नहीं, यह कराह थी एक घुटी हुई सी आवाज़ जो आत्मा की गहराई से उठती है। तब जब आदमी पर दहशत पूरी तरह हावी हो जाती है। मैं इस आवाज़ को अच्छी तरह जानता था। बहुत सारी रातों को ठीक आधी रात के समय जब सारी दुनिया नींद में खोई रहती थी, यह आवाज़ खुद मेरी अपनी छाती से उठी थी और अपनी हर भयावह गूंज के साथ यह एक दहशत में बदलती हुई मुझे विचलित करती रही है। मैं कहता हूँ कि इस आवाज़ को अच्छी तरह जानता हूँ। <laughs> मुझे पता था कि यह बूढ़ा आदमी क्या महसूस कर रहा था। मुझे उस पर दया आई। हालाँकि भीतर से मैं खुश था। मैं जानता था कि जब से उसने हल्की सी आवाज़ सुनी थी और करवट बदली थी, तभी से उसकी नींद उचट गई थी। उसी क्षण से उसका हर डर बीतते पल के साथ उस पर तारी होता जा रहा था। वह लगातार अपने भीतर के डर से पीछा छुड़ाने की कोशिश कर रहा था, पर ऐसा हो नहीं पा रहा था। वह खुद से ही बोल रहा था,
<laughs> यह कुछ भी नहीं था, चिमनी में हवा के घुमड़ने की आवाज़ रही होगी, या हो सकता है कोई चूहा फर्श पर दौड़ा हो, या फिर कोई झिंगुर रहा होगा जिसकी चीची की आवाज़ आई थी।
वह खुद को दिलासा दे रहा था, पर उसे यह सब व्यर्थ भी लग रहा था। बिल्कुल व्यर्थ, क्योंकि मौत उसकी तरफ़ बढ़ रही थी। एक काली छाया उसके चारों तरफ़ घिरती जा रही थी। एक ऐसी छाया जो समझ से परे थी। उसका शोकाकुल प्रभाव उसे भयभीत किए हुए था। यद्यपि न उसने कुछ देखा था और न कुछ सुना था कि वह कमरे में मेरे झांकने को महसूस कर पाता। मैंने जब बहुत देर धीरज के साथ प्रतीक्षा कर ली और उसके लेटने की कोई आवाज़ भी नहीं आई, तो मैंने धीरे से, बहुत धीरे से लालटेन की रोशनी को कुछ कुछ बढ़ाना शुरू किया।
आप कल्पना नहीं कर सकते कि कितने आहिस्ता से, कितनी खामोशी से मैंने लालटेन की रोशनी को इतना सा खोला कि मकड़ी के धागे जितनी एक पतली सी किरण लालटेन से निकलकर सीधे गिद्ध जैसी आँख पर पड़ी। वह आँख खुली थी, पूरी तरह, एकदम खुली। क्रोध में मैं बावला हो गया। मैंने टकटकी लगाकर उस आँख को घूरा। मैंने उस शैतान आँख के अनोखेपन को साफ़ तौर पर देखा। धुंधली नीली झिल्लीदार आँख जिसे देखकर भीतर तक मेरी हड्डियाँ सूख गई। पर उसके अलावा मैं बूढ़े का चेहरा या उसका शरीर भी नहीं देख पाया, क्योंकि मैंने किसी दुष्ट भावना के वशीभूत हो रोशनी के किरण को केवल उस शैतानी आँख पर ही टिकाया हुआ था। और फिर क्या मैंने आपको यह बताया नहीं था कि जिसे आप पागलपन कहते हैं, वह दरअसल और कुछ नहीं, इंद्रियों का हद से ज़्यादा तीक्ष्ण हो जाना है। हाँ, अब मैं बताता हूँ कि मेरे कान में एक धीमी, सुस्त, मरियल पर तेज गति वाली आवाज़ आने लगी, जैसे किसी कपड़े में लिपटी हुई घड़ी से आती है। मैं उस आवाज़ को भी अच्छी तरह जानता हूँ। यह आवाज़ बूढ़े के दिल के धड़कन की थी। इससे मेरा उन्माद बढ़ता गया। ठीक वैसे ही जैसे नगाड़ा पीटने की आवाज़ से सिपाही का हौसला बढ़ता जाता है। पर फिर भी मैंने अपने आप को रोके रखा और निस्तंभ खड़ा रहा। मैं बमुश्किल सांस ले पा रहा था। लालटेन को एकदम स्थिर थामे रहा। कोशिश थी कि रोशनी की किरण पूरी तरह आँख पर टिकी रहे। इस बीच दिल की तकलीफ़ दे धड़कन बढ़ती गई। हर पल वह तेज और तेज होती जा रही थी और मुझे घेर लिया था। मुझे लगा कि यह आवाज़ पड़ोसी तक को सुनाई दे सकती थी। बूढ़े के मरने की घड़ी आ गई थी। एक वहशी चित्कार के साथ मैंने लालटेन की रोशनी पूरी तरह बढ़ा दी और कमरे में घुस गया। वह बस एक बार चीखा था। पल भर में मैंने उसे ज़मीन पर घसीट लिया और सारी बिस्तर उसके ऊपर खींच लिया। अब तक की अपनी योजना को सफल होते देख मैं खुशी से भर गया था। कई मिनटों तक उसकी घुटी घुटी आवाज़ सुनाई देती रही, पर मैं जरा भी विचलित नहीं हुआ। मैं जानता था कि यह आवाज़ दीवार के बाहर नहीं गई होगी। धीरे धीरे आवाज़ डूब गई। बूढ़ा मर चुका था। मैंने बिस्तर उठाया और लाश को ध्यान से देखा।
हाँ, वह एकदम ठंडा पड़ चुका था। मैंने उसकी छाती पर हाथ रखा। बहुत देर तक उसकी धड़कन महसूस करने की कोशिश करता रहा। कोई धड़कन नहीं थी। वह मर चुका था। अब उसकी आँख मुझे कभी कष्ट नहीं देगी। आप यदि अब भी मुझे पागल समझते हैं तो मैं आपको बता दूँ कि उसकी लाश को छिपाने में मैंने कितनी सावधानी से काम लिया था, और तब शायद आप मुझे पागल न समझे। रात बीत चली थी। मैंने बहुत तेज़ी से आगे का काम निपटाया। बेहद खामोशी से सबसे पहले मैंने लाश के टुकड़े टुकड़े किए, सिर को धड़ से अलग किया और हाथों और पैरों को काट डाला। फिर मैंने कमरे के फर्श से तीन पट्टियाँ उखाड़े और उस जगह लाश के टुकड़ों को गाड़ दिया। उसके बाद मैंने पट्टियों को इतनी सावधानी और चतुराई से दोबारा जमाया कि किसी भी मनुष्य की आँख, यहाँ तक कि उस बूढ़े की आँख भी किसी गड़बड़ी का पता नहीं लगा सकती थी। धोने के लिए कुछ भी नहीं था। किसी तरह का कोई दाग धब्बा मैंने नहीं छोड़ा था। इसमें मैंने बहुत सावधानी बरती थी। इस पूरे काम के लिए मैंने टब का इस्तेमाल किया था। मैंने जब अपना काम खत्म किया, तब तक सुबह के चार बज चुके थे। अभी भी आधी रात जैसा घना अंधेरा था। जैसे ही घड़ी ने चार का घंटा बजाया, उसी समय बाहरी दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं बड़ी सहजता से खोलने नीचे गया। अब भला डरने की क्या बात थी। तीन आदमी दरवाजे पर खड़े थे। उन्होंने बताया कि वे पुलिस के अधिकारी हैं। उनका लहजा बेहद शालीन था। उन्होंने बताया कि रात को पड़ोसी ने चीख की आवाज़ सुनी थी। किसी गड़बड़ी की आशंका में पुलिस को खबर की गई थी। अब इन अधिकारियों को मकान की तलाशी लेनी थी। मैं मुस्कुराया। मुझे भला किस बात का डर? मैंने इन शरीफ आदमियों को घर में घुसने दिया। मैंने कहा, वह चीख शायद मेरी ही होगी, क्योंकि सपने में मैं ही चीखा था। वह बूढ़ा आदमी तो शहर से बाहर गया हुआ है। मैंने आगंतुकों को पूरा घर दिखा डाला। मैंने उन्हें चप्पा चप्पा देख लेने की इजाज़त दी। मैं उन्हें बूढ़े के कमरे में भी ले गया। वहाँ काफ़ी देर तक मैं उन्हें बूढ़े की संपत्ति और उसके जेवर आदि दिखाता रहा, जो पूरी तरह सुरक्षित रखे थे। मेरा आत्मविश्वास बढ़ता जा रहा था। उसी उत्साह में मैं कमरे में कुर्सियाँ ले आया और उनसे वहाँ थोड़ी देर बैठकर थकान उतारने की गुजारिश की।
अपनी इस सफलता से मेरा साहस इस हद तक पहुँच गया कि मैंने अपनी कुर्सी भी ठीक उसी स्थान पर जमा दी, जिसके नीचे लाश के टुकड़ों को दबाया था। पुलिस अधिकारी पूरी तरह संतुष्ट थे। मेरे व्यवहार से वे आश्वस्त भी हो गए थे। मैं लगभग निश्चिंत हो गया। वे बैठे रहे और मैं खुशी खुशी हर सवाल का जवाब देता रहा। <laughs> वे भी दोस्ताना अंदाज में गपशप करते रहे। किंतु जल्दी ही मुझे एहसास होने लगा कि मैं पीला पड़ता जा रहा हूँ। मैं उनके जल्दी जाने की कामना करता रहा। मेरा सिर दुखने लगा था। मुझे लगा जैसे मेरे कानों में कुछ गूंज रहा है। फिर भी वे बैठे रहे और गपशप करते रहे। अब वह गूंज स्पष्ट होती जा रही थी। यह बढ़ती गई, धीरे धीरे ज़्यादा स्पष्ट होने लगी। इस एहसास से छुटकारे के लिए मैं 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 और भी सहजता से गपशप करने लगा, किंतु आवाज़ थी कि लगातार बढ़ती ही जा रही थी। अब वह एकदम स्पष्ट हो गई थी। धीरे धीरे मुझे यह लगने लगा कि आवाज़ मेरे कानों के भीतर नहीं, बाहर थी। बेशक अब मैं बहुत पीला पड़ चुका था, पर मैं फिर लगातार ऊँची आवाज़ में बोलता ही रहा। अब वह आवाज़ इतनी बढ़ गई थी कि मैं लाचार सा अनुभव करने लगा। यह धीमी मरियल पर तेज गति वाली आवाज़ थी, बिल्कुल वैसी ही जैसी किसी कपड़े में लिपटी हुई घड़ी से आती है। मेरी सांस उखड़ने लगी थी, पर फिर भी पुलिस अधिकारियों ने कोई ध्यान नहीं दिया। मैं और तेज और ज़ोर देकर बोलने लगा, किंतु आवाज़ लगातार बढ़ती ही जा रही थी। ये लोग आखिर जा क्यों नहीं रहे हैं? मैं उठकर बेचैनी के साथ चहलकदमी करने लगा। ऐसे लगा मानो उन लोगों के हाव भाव से मैं उत्तेजना से भरा जा रहा हूँ, पर शोर था कि लगातार बढ़ रहा था। हे ईश्वर, मैं क्या करूँ? मेरे मुँह से झाग निकलने लगी। मैं प्रलाप करने लगा, कस्में खाने लगा। मैं जिस कुर्सी पर बैठा था उसे ज़ोर ज़ोर से हिलाने लगा और उसे नीचे ईंटों पर टकटकाने लगा, पर शोर था कि थम ही नहीं रहा था। वह तेज से तेज होता जा रहा था। फिर भी ये लोग हँसी खुशी गपशप में लगे हुए थे, मुस्कुरा रहे थे। क्या यह संभव है कि उन्होंने कुछ भी ना सुना हो? हे दया निधान, नहीं नहीं, उन्होंने ज़रूर कुछ सुना है। उन्हें संदेह है, वे सब कुछ जानते हैं। ये लोग ये लोग मेरे खौफ का मज़ा ले रहे हैं। मेरे मन में यह बात बैठने लगी थी।
इस इस यातना से तो और कुछ भी बेहतर था, और कुछ भी सहा जा सकता था, पर यह नहीं। यह ढोंग अब बर्दाश्त के बाहर था। मेरी मेरी जोरों से चीखने की इच्छा हुई, मन हुआ कि मर जाऊं, और वही तेज होती हुई आवाज़। कमबख्तो! मैं चीखा, और ज़्यादा ढोंग मत करो। मैं अपना अपराध स्वीकार करता हूँ। ईंटों को हटा लो। हाँ, यहाँ ठीक इसी जगह पर दुष्ट हृदय की सांस लेने की आवाज़ आ रही है।
तो कैसा लगा आपको आज का एपिसोड? हमें ईमेल करके बताएँ hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर। आप जहाँ कहीं भी हमें सुन रहे हैं, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक ज़रूर करें ताकि आप हमारी कोई भी कहानी मिस न कर जाएँ। साथ ही एप्पल पॉडकास्ट और स्पॉटिफाई पर हमें रिव्यू और रेटिंग देना न भूलें। मिलते हैं अगले शुक्रवार एक और कहानी के साथ। कहानी जानी अनजानी पॉडकास्ट में अपना योगदान देने के लिए जाएँ पीयूष अग्रवाल डॉट कॉम पर और सपोर्ट द शो लिंक पर क्लिक करें। यह पॉडकास्ट आपके ही योगदान का नतीजा है। आज के एपिसोड की प्रोड्यूसर हैं Devanshi Batra. आप सुन रहे थे कहानी जानी अनजानी पियूष अग्रवाल के साथ, जो कि IndiPodcaster की एक पेशकश है। तो हम आपसे मिलते रहेंगे हर शुक्रवार। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और मुस्कुराते रहिए।